सुनते शब में सुहों के नूर का ऐनान है ने भी हर तोर में एहले बतन का मान है सुबते शब में सुभों के नूर का एदान है ऐसी बस्ती हुग मुरानी हो जहां कानून की ऐसी बस्ती हुग मुरानी हो जहां कानून की ऐसी बस्ती बसान ने भी की शान है ने भी हर तोर में एहले बतन का मान है जुल्मते शब में सुभों के नूर का एदान है असलाम अलेकुम लिस्नर्स एफम वन वन कराची के स्टूडियो से रभी आकरम इस वक्त आप से मुखातिब है और मेरे मुखातिब होने का जो कुछ मकसद होता है वो थोड़ा सा खास ही होता है आम तोर पर हम कहां सुनाई देते हैं आम तर पर तो आर जेस शो कर रहे होते हैं लेकिन इस वक्त हमारी हाजरी का मकसद क्या है वो यह है के नैप का खुसूसी प्रोग्राम है यानि नैशनल अकाउंटबिल्टी ब्योरो का प्रोग्राम जिसमें हम बात करेंगे आज डिप्टी डिरेक्टर नैप कराची कमरःबस अबसी से और मैं जिनके साथ शरीक गुफ्तगु रहुँगी हमारे बस खलील चन्ना साथ तो वह भी हमारे दरम्यान मौझूदा है मेरा खाल हम कमरःबस अब्सादी को वेलिंगम कर दे टा Oreo जिए बहुत शुक्राइब और कमर अबास साथ को हम खुशामदी करते हूं बहुत शुक्राइब आप तश्रिफलाइब थोड़ी से कोशिच की दिएगा कि मारीक के करियों बाजाए ताके आपकी आपकी आवाज जो आपके पहुंग जाए कमर अबास अबासी पहली दफ़ा के प्रोग्राइम में आप शिर्कत कर रहे हैं या आ चुके हैं से बहुत नहीं पहले कर चुक्राइब नाम कमर अबास अबासी है मैं नैशनल अकाउंटिबिलिटी ब्योरो कराची में डिप्टी डिरेक्टर की हस्यत से फराइज अंजाम दे रहा हूं और इस वक्त में आप लोगों के पास हूँ अगर आप लोग जो सामीन हमें लाइब सुन रहे हैं वो अगर हम से कुछ पूछना चाहें वरकिंग के ब एक है हमारा प्यार सी एस बिल्डिंग जो के नियर एफ जी कॉलिज केंट स्टेशन पर है ठीक है और डॉक्टर दाउद पोटा रोड और दूसरा जो है हमारा दफतर है वो है पासपोर ओफिस के बिल्कुल सामने पाकिस्तान से कीटरियर्यट है वो हमारा नैप ऑपरेशन सकते है आप हमें परन हमें ओफोन ऐ्रस अलडिय प्रन्द्र है आप हमें आट रिपैस करके उगरम है अपने पिल्ड ओगरह रहे जी हां और प्रमें जो है वेगरा वगरा हों और बाकी उसके लाव इमेल अडरस बताना पस्द करेंगा है जी हाँ हमारा इमेल अडरस है desk at nap.gov.pk ओके ये देखें जनाब कमर अबास अबासी ने अपने तक रसाई के लिए या nap के अदारे तक रसाई के लिए तमाम जो options हैं वो बता दिया है आप फादर में खुद भी बरायराज जाके complaint टांच कर सकते हैं अपनी और इसके इलावा जो टेलेफून नंबर बताया 9920-7778 इस पर आप टेलेफून के जरीए या इमेल अडरस बताया इसके जरीए भी आप मुखातिब हो सकते हैं और अपने का की बाते आती हैं झेखे नइप जो है वो 1999 के और टारीणस नेशनल अकूंटविलेटी और आध्यारे वजू अर अब तक जो है इसमें amendments पी की जा चुकी है. NAB जो है बिसिकली एपेक्स और्गनाज़ेशन है regarding anti-corruption efforts within Pakistan. और हम लोग जो है वो UN body में जो है वो member भी है under UNCAC conventions के और हमारा जो main body है हमारे कानून की जो के offences को जो देखता है वो misuse of authority or corruption practices से related है. इसके अदर कोई भी सरकारी मुलाजिम और any other person जिनके बारे में misuse of authority शिकायत है या जिनके misuse of authority के तहर सरकार को नुकसान हुआ है खजाने को नुकसान हुआ या किसी private person को या private organization को या private entity को फाइदा दिया गया जिससे सरकार को नुकसान हुआ वो हमारे दारायकार में आता है कोई जो के accumulation of assets beyond non sources of income उसके तहत अगर कोई जी रहा है जो के अपने हलाल रिसके असूल को जो है वो थाबित नहीं कर पा रहा और उसके पास बहुत जादा और जो हैं वो प्रॉपर्टीज या उनके assets हैं तो वो हमारे दारायकार में आते हैं और इसके अलावा जो public at large के जो complaints होती है housing societies के हवाले से जो यह ponzi schemes होती हैं इसमें double shot और मदारा केसी जो है बड़े मशूर है वो जो हैं हमारे दारायकार में आता है और इस हवाले से जो हैं हम लोग अपनी day to day तो corruption के जिमन में ही माली बदनवानी भी आती है क्या आप बताना चाहेंगे अपनी अचीवमेंट्स इस हवाले से के माली बदनवानी के जो केसिस आपके सामने आया है उन में किस हद तक कामिया भी हासिल हुई देखें नैप की जो prosecution जो percentage या उनकी जो सेक्सिस स्टोरी या रेट है वो मोर दें तक्रीबन 75 परसेंट है जो के और किसी LEA और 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 जो है वो बहुत ही बहतर है और इसका मतलब है कि अगर 100 कैसे फाइल होते हैं तो तक्रीबन 75 से जादा 76 80 के असपास जो है वो कन्विक्शन उनके अदर होती है अच्छा और माली बदनवानी के हवाले से यह है कि जब से नेव मादरे वजूद में आया है उस वक्से लेकर अब तक जो हमारी फिगर्स है वो अक्रॉस पाकिस्तान हम लोग क्लोज टू 290 बिलियन रुपीज रिकवर कर चुके है 290 बिलियन अब लोग कर चुके है और साकारी खाजाने में शामिर कर चुके है अच्छा उसमें ये भी होता है कि जैसे माली बदनवानी किसी किसी अगर मातयत गर्मेंट की होती है या चाहे वो लोकल गवर्मेंट हो चाहे वो ब्रोविंशल गवर्मेंट हो या फ्रडल गवर्मेंट हो तो जैसे हिरा Hai Money Recover के net के अकांट में आती है तो फिर वहां से ili प्रासेस हो के उस मतलिका हकुमत के हवाले किया जाता है For example, अगर revenue departments in government का का को केस है या कोई transport department का या किसी भी department का कोई हो जहां पर बदन्वानवी हुई हो और इस पर inquiry investigation के तहत पैसे recover किये गए हो तो फिर उस मुतलिका department के जो करता धरता होंगे या जो officer होंगे, secretary होंगे तो उनको जो है वो through check जो है वो पैसे वापस दिया जाता है individual cases भी इसी तरीके से होता है जिस department के offenses होते हैं या जहांसे recovery होती है उसी department को फिर वो पैसे वापस किया जाता है अच्छे जनाब ये फर्माईए कि अभी आपने बताया कि पैसे उन department को वापस किया जाते है जहां से जो उनका हाक है यह ही कहा जाए जहां से वो बदुनवानी होई होई है नेब गुजश्चता दो साल या एक नेट साल में काफी active भी हो गया है बहुत सारे मुजवाद हैं उसकी ठीक है क्योंकि एक तो मीडिया ने काफी इसको active किया है और काफी नेब के जो नताय जाए हैं काफी बहतर आए है यह बहुत पराना एदारा है जाहरे निनार में निनार में पनार साल तक्रीब हो गया है उसको तो इस दोरान इससे पीछे अगर हम नज़र डालते हैं तो नेब को कोई खातरखा नहीं उनकी कामियावियां हासल हुई थी अगर हुई भी थी तो फिर वो कैस कैस जितने भी है जो चाहरे वो सियासी नौईयत के हो चाहरे किसी नौईयत के हो वो फिर डंप हो गए थे फिर उसको रिस्टार्ट किया गया था तो इस पे ये थोड़ी सी कंट्रोवर्सी मैसूश की जा रही है इस पे आप क्या कहेंगे देखें नैब के पास जो जिस भी ड्यू प्रॉसेस के ताहट कंप्लेंस रिसीव होती है तो एसा कभी भी नहीं होता के वो कंटेंट डंप हो जाएगी विदाॉट ट्यू प्रॉसेस वो या तो कंवर्ट की जाएगी अगर उसके अंदर मीड है अगर उसके अंदर आ विदेंस है उसके अंदर प्राइटिन्टिंटिंग heating ऐसे है कि वो कोई incriminating evidence किसी चीज़ के अंदर वक्ती दोर पे नाम मिल रहा हो और जोंकि हमारे inquiries and investigations time bound होती हैं हम लोग साला साल लेकर नहीं चल रहे होता है क्योंकि अगर किसी अदारे या किसी शक्सियत के खिलाफ अगर कोई inquiry authorize की जाती है तो जारे उसके लिए भी एक ये nuisance होती है और courts भी इसके अंदर होती है शामिल होती है तो हमें जो है एक time line दी जाती है हम उस time line के तहत हम लोगों को inquiry का disposal करना होता है अगर incriminating evidence within those record पे आ जाता है तो हम लोग उसको upgrade कर देते हैं अगर किसी वज़ा से incriminating evidence नहीं आता तो वो वो NFA के लिए recommend कर दिया जाता है तो ये तो NFA stands for No further action अगर जो है incriminating evidence आता है तो फिर हम लोग ये make sure करते हैं कि जिस हद तक कानून के दाएरे में रहते हुए इसको इसको जो है मनतकी अंजाम तक पहुंचाया जाहे वो हम लोग अंजाम तक पहुंचाते हैं चाहे हो reference file करना क्यों क्यों नहों बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसके अंदर पहले हमारे कानून के दाएरे प्रोविजन था voluntary return का और फिर वो supreme courtness को जो है वो discontinue कर दिया function को अभी plea bargain का provision बाकी है तो बहुत से cases plea bargain की वज़ा से जो है provision की वज़ा से वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंच जाते हैं बहुत सारे cases जो है वो media में आ जाते हैं कि ये चीज़ take up की कर दी गई है और लेकिन बाद में उसका जो अगर reference भी file हो जाता है तो वो बाद जो काद अख़वारों की जीनत नहीं बनता जिसकी वज़ाद से एक तासुर रह जाता है कि यार देखो 6 मीने पहले या साल पहले फ़लान चीज़ भी आई थी उसका तो पता ही नहीं हुआ क्या नहीं हुआ तो लेकिन वो बाद वो का चीज़ें आख जो है वो कोटों में भी references file हो जाते है फिर कोटों के अपने एक process due process of law है कि जब तक witnesses call होते है evidence जो है वो exhibit होता है फिर उसमें time लगता है action rate है अच्छा एक general observation भी है कुछ सवालाद भी हमें करते रहते हैं लोग कुछ हम on air करते हैं नहीं करते हैं अब मुझे नहीं पता ये मुझे आपसे पुछना चाही कि नहीं चाहिए यहां पाकिस्तान में बलके कराची में कि हम मिसाल लेते हैं हमें मीडिया समझ कर वो कुछ नहीं कुछ हम पर depend भी करते हैं और यहीं जरीया समझते हैं एक कामन एक शकायत आई वह है कि जनाब इस वक्त जो बेजली सप्लाई करने का जो इतारा है कराची में वो बड़ी तेजी से मीटर चैंज कर रहा है और कुछ नहीं कुछ बहाने करके कि जनाब कि मीटर में और तार निकली हुई है और वो उसके ओपर केस लगा देते हैं अब यह आप वह पहले आप जमय कराई यह, किस्ती नहीं करई कुछ करें पर हम आपका केस देखेंगे य Опक एपर के शर्थ है करेगा उसके ओपर कोई सद्धबाब है कि यानि वह बिचारा कुछ अपने गाये बहत सोना जैवर बेच के फिर करें तो इस पर क्या किया आप लोगों ने अच्छा देखें आप लोगों ने अच्छा देखें आपकी बात आप यह कहना चाहा हूंगे कि अब तक कोई शिकाय कोई बहुतिकों से नइप कोई ले सकता है कोई बहुतिम्स मतलब कोई भी चैटिर्फन या कोई भी जो है ऑथराइजेशन इंक्वारी इंविस्टिकेशन या सीवी के लिए हो सकती है या तो हमें कोई क्मटलेन मौसूल हो चाहिए वो राइटिंग की शकल में आ रही हो इ Chinese government. चैर्मेन ने जिनको authorised किया हू जो है मुफ तलिका doggs जो है कि वो जो है on their own accord जो है on their own immunity inquiry Score करना चाहिए थांफ और सकते है ituka कर सकते है ऐसा भर दो कर सकता है पलकल हो सकता है और गटक था कही है लग iस नहुद आप ऐसके लिए बागाधध सियास्सी ताहर पर कि अ हो रहा है, इससे तो आहां आए अका तो तो कुछ पदा ह Tabii यह आ का ही आपकी है उसके मुअफमिन हैं आप रहु ऐसको वो तो मालक चौके दारी नहीं करेंगा उसकी तो तो इस तरह से पिर वो क्या करते हैं उनके उपर अब यह कई कैसे आये हैं यहां पर बहुत सारे टेलफून आये हैं तो हम इस माइक के जरीए आप तक भी यह बात क्योंगा हम इसको और इस तरह से नहीं कर सकते थे जब तो कोई जिम्मेदार शक्सियत यहां मौझूद नहों आप चुके एक इदारे के में के जिम्मेंदारी महसूस करते हो और यह आपका काम है तो यह यह शिकायद भी है यहां पर यह यह कहुँगा कि चुक्छे यह चीज लाइव आ रही है तो मैं कहुँगा कि अगर जो भी आवाम उनास यह सुन रहे हैं बात और जिनके यह ग्र दो लाग हो तीन लाग हो जो भी जिसमेभाले से हो, तुक्किए उनके पास वो डॉक्यमेंट भी होगा, जा, और उनके पास वो एक लाइव, जो है, मौक्ट पर जाकर वो चीज देखी जा सकती है, आया के वो जिस्टिफाइबल है भी के नहीं है, और इस तरीके के बहुत से कराची बहुत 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 शहर है और इसके अंदर यह तमाम चीजें बहुत और बहुत सारी चीजें होंगी तो मैं आप लोगों से यह रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग जो नंबर मैंने आपको पहले दिया उस पर भी और जो अभी दोबारा एक और टोल फ्र के मतलब के अटलीस नैब है जो जाग रहा है और आप लोगों की कंप्लेंस जो है वो एंटेटेंड भी होंगी और आप लोगों की कंप्लेंस पर सदेबाब भी होगा वो एक्शन भी लिया जाएगा उसकी प्रॉसेसिंग भी होगी तो किसी भी हवाले से नाट जस्ट हम को सिंगल आउट नहीं करते हैं किसी एक एक ऐसे एक एक अपनी बालुमात के हावाले से पूछूँगा कि क्या आप लोग को इस चीज के इल्म था या है लिगे हम लोग नहीं आपको बात हैं नहीं हम लोगें को लेके मैं परसनल लेवल पर मैं खुद कराची में रहता हूँ त यह और आड कर दो और उनर प्रॉसेस्स ही और यहां से मैं जा कि भो चेक भी कर लोगा गैं ये यह है वागर मैं उसके के लाब जरूर्ब जरूर कहूं का है कि गुció्च बीछ जया रहा है यह अव도 अब works और अभामों नास में यह जा रही है आम जोवा अपने जितने भी ग्रिवेंसिज हैं वो डिरेक्ली आप लेकर आए उससे क्या होता है कि देखें हमारे पास एक जर्रालाइज कंप्लेन आती है और एक कंप्लेन आती है कि ये कंज्यूमर है इसके साथ ये चीज होई है तो हमें भी मुतलिका अधारे के साथ ही पिन उनके साथ relevant information मिलाने में में भी आसानी होती है ठीक कबर अबास अबास साथ आपकी गुफ्तगु जारी रहेगी इस वक्त हम खबरों के लिए असलाम बाद चलते हैं और फिर बाद में जब खबरों के हम आएंगे तो सिलसला वहीं से जोड़ेंगे जहां से मनकता हुआ था जी लिसनर्ज आपने ट्यून कर रखा है FM 101 और ये जो नखमा आप सुन रहे थे ये नैशनल अकाउंटरिबिलिटी बेरो या कौमी अधारा बराय एहतसाब का खुसूसी नखमा है और इसी हवाले से कमर अबास अबासी हमारे दरमयान मौजूद हैं जो डिप्टी डारेक्टर नैब हैं और इन्वेस्टिगेशन का शुबह खास तोर पर इनके पास है चलना साब इन से कुछ सवाल पूछ रहते हैं एतनी देर में खबरों का वक्त हुआ तो हम चाहते हैं क कमर के वहीं से गुफटगू शुरू कीजिए जहां से मुनकता हुई थी आपके एक सवाल मेरे जहने में उसको कम्लेट कर लिया था जी अब जैसे कि आपने कहा कि बड़े बड़े अधारे हैं कर्प्शन है नो डाउट चोटे अधारे से लेकर बड़े अधारों तक है और पर तो बहुत सारे मसाइल हैं अभी थोड़ा सा जिकर हमने बिजली के हावाले से कि अब हम थोड़ा सा पानी के हावाले से भी बात करेंगे पानी की कमी बेशक अबादी बहर रही है जाहरे लोग आएंगे उनको हम कुछ निकर सकते कोई क्या भी प्लैनिंग है हुकूमत क लेकिन उसे बावजूद हमें सहुलत तो हुकूमत को देनी है लेकिन यहां पर भी देखने में जाया है कि पानी के हावाले से बड़ी करेप्शन मौजूद है यहां खास बात हो रही है पानी की सप्लाई की बात हो रही है टेंकर माफिया की बात हो रही है तो यह जो माफि देखें जहां तक पानी कराची वाटर और सेवरेज बोर्ट का तालुक है पानी की कमी इस शहर तो वो मैं खुद बीं कराची आइट कराची में रहने वाला मैं खुद सफर कर रहा हूँ हम लोग सब सफर करते हैं और लेकिन नैप जो है वो आलरेडी इस पे काउगनिसेंस ल कि डिमांड है इस वक्त और जो सप्लाइ है उसके अंदर कहा जाता है कि 50% सलैश है कट है कि अगर जो है 100 इसका गालन मिलियन पर डे जो हमें रिकुआइट है तो हमें 50 मिलता है और उस 50 के हवाले से जो वो हाइडरंट के हवाले से line losses के हवाले से वह वह भी चोरी हो जाता ह या उसके अंदर भी नुक्सानोत वगरा होते हैं तो एक चीज़ अगर हम लोग ये जहन में रखें कि हमें जो डिमांड के हवाले से हमें सप्लाई है तो वो बिलकुल भी नहीं है ये अगर आप लोग कन्फर्म भी करना चाहें तो कन्फर्म कर लें और जाहरे उस हवाले से कमी तो रहेगी हम सब को कमी रहेगी मतलब अक्रॉस् दा बोड कमी होगा जितने सप्ला है उसके अदर होता है यह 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 नहीं आर्ज किया उसके इंकौाइरी नहीं हो अचा देखें इसके हमें जो है और इसका वार से सिविल सुसाइटी जो है बहुत एक्टिव भी है मैब अल्रेडी इस पर एक्टिव है हमारी बड़ी से कर्स्पांडेंस भी हो चुकी है उसके अपर उसमें बहुत सारे हाइडरिंट्स इलीगल आइडन्टिफाय भी हुए है वो डिपार्ट्मेंट्स के साथ मिलके फिर तोड़े भी गए हम लोग अक्सा टीवी पे देखते भी है कि कुछ हाइडरिंट्स है वो तोड़े गए है तो वो डिपार्ट्मेंट्स खुद भी इस चीज़ में मतलब एक्टिव है काली बेहने उनके अंदर भी है जिया जिया बल्कुर और लेकिन उनकी मैनेज़मेंट इन सीज़ों सुदार भी लेकर आना चाहा रही है मैप भी उनका इडिन्टिफाय कर रहा है अभी आप लोगो ने देखा होगा कि यह मामला जो है वह एपक्स कोट तक जाकर पहुंचा है वहां पर भी यह चीज़ है तो यह इतना मतलब के गंबीर किसम का और इतना इंट्रिकेट किसम का मसला है कि इसके अंदर हर तरह के स्टेकोलर्डर्स इन्वाल्ड है ताके यह सहूलत जितने जल्दी अवाम को पहुंचाई जाए और ताके उन में एक सुक का सांस भी हो ताके वो उनका हक है वो हम सब का हक है यह कोलाबरेशन के साथ चीज़ें चलती जाएंगी इसमें और बहतरी आती जाएगी हमारी अबादी बढ़ रही है डिमांड बढ़ रही है सप्लाइव ऐसे ही काम है और जो सप्लाइ हमें मिल रही है हमारी बिल्कुल यही कोशिश है कि एटलीस उसके अंदर हम लोग जो है वो हंडर परसंट इनसाफ के साथ हंडर परसंट डिलिवरी हो ताके जो जहां तक पहुंचना चाहिए उनकी मैनेजमेंट के साब से वो पहुंचे उसके अंदर कोई हैंकी पहुंचे ना हो चीक, कमर आप लोगों का एक स्लोगन है और बहुत अच्छा स्लोगन है के से नो टू करॉप्शन इसका जापता अमल क्या है क्या इसकी इंपलिमेंटेशन के लिए या इस पर अमल दरामत के लिए आपके अधारे की जानब से मतालगा महकमों को कोई ऐसे जवाबत बताए जाते हैं देखें ये जो हमारा स्लोगन है ना से नो टू करॉप्शन ये बैसिकली हमारा अवेर्नेस और प्रिवेंशन और जो रिजीम है अंडर नेब आडिनेंस उसके तहत बनाया गया है नेब जो है कानौन नेब को सिर्फ इंफोर्समेंट को इतियार नहीं देता तो आप जाएं वो पकड़े और केसीस बनाएं और वो एक सौफ्ट इमिज भी देता है हमारा कानौन और वो soft image है awareness and prevention की वो किस तरीके के साथ कि अवाम नास के अंदर awareness पैदा की जाए किस तरह किस तरह किस तरह कि बाई कि ये corruption गलत है मत करो एक या तो आप जो है एक पक्की उमर के लोगों को ये awareness दें तबलीग दें या आप स्कूलों कालेजों में जाके ये तबलीग दें कुछ भी हो जाए मुझे corruption नहीं करनी कैसे भी बुरे हालात हो जाए नहीं करनी इस हवाले से अगर आप देखें तो ATM machines के अंदर ये slogan है हमारे जितने भी departments के letters है federal provincial level पे वो जो भी correspondence निकालते है उस पर say no to corruption का उपर slogan होता है nap का अपना होता है अभी anti-corruption week last year जो है मनाया गय उसके अंदर यही collaboration नैप था नेशनल बेंकर पाकिस्तान था एक कुछ और अधारे थे जिनके साथ मिल कि हमारी walk भी हुई like awareness के हवाले से उसमें colleges भी आए हम लोग जो है वो speech declaration भी करते हैं painting जो contest होता है वो भी कर रहे होते हैं खुश खताती होती है वो भी करते हैं उसमें क क्या होता है कि बच्चों को मुक्तलिफ स्कूलों college बच्चों को लेकर आया जाता है एक platform के उपर और उनको उसी topic के उपर या तो मदमून तक्रीर करवाते हैं आप हमें speech दें या उन्ही हवाले से sketches उनसे बनवाए जाते हैं या painting बनवाई जाती हैं क्योंकि जब तक वो ख हैं जो ने बलुच्चतान के हवाले से बने हैं वो हैं हमारे कि से not to corruption को किस तरीके से आप further propagate कर सकते हैं बिलकुल यह जो walk का इनकाद किया गया भी गुजचता हफ़ते भी हुई बदनवानी के खिलाफ awareness या आ आ गही या शौर बेदार करने के लिए उसमें क्या रहा output आप देखने देखा जाए बोला जाए तो एक बड़ी मामूली चीज़ लगती है मगा जो इसका impact होता है ना वो impact आप एक activity की तियारी कर रहे होते हैं उसके लिए जो है banners बन रहे होते हैं उसके लिए मुखतलिफ एदारे के लोगों की collaboration होती है मिलाकाते होती हैं फिर उसको implement क आजाता है फिर वो आवाम उन नास उसमें शिरकत कर रही होती है फिर इसकोलों के इंगेज किया जाता है वो अपने play cards अपने banners लेकर आते हैं वो पीछे जो है एक मौसिकी भी पीछे चल रही होती है इसी एक जो है वो खुन गर्मा देने वाली मौसिकी भी होती है जिसमे कौमी हमारे मिली नखमे होते हैं चाहिए वो रिलेटेड हों या बिल्वत्नी से रिलेटेड हों वो होते हैं और उसको हवाले से मीडिया होता है वहां पर जो है एक awareness ये एक चीज एक यादगार रह जाती है मैं बात कर रहा हूँ स्टुनेंट्स के हवाले से वो जाहरे with the passage of time जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जाएंगे उनके जहन में ये message जरूर होगा कि हमने किसी वक्त में एक ये चीज़ पढ़ी थी एक ये चीज़ सुनी थी हमें ये implement करनी है और बाकी ये कि इनसान अपने उपर जितनी अच्छी चीज़ें हावी करता जाए वो उसके लिए और आखरत में वैसे ही बहुत जादा बहतर होता है बिल्कुल सही का कमर और मैं ये समझती हूँ कि एक जो मुझसमों वाला आप लोगं किया सिलसला शुरू है स्टेचूज बनाए गए जो कान पकड़े हुए हैं जुके में हैं उनका क्या कॉंसेप्ट था और उनको किस त करמן हो भी द क्टेस्ट करे चुके हैं और फिर उनमें कॉंपेटिशन होता है पैर कॉंपेटिशन के Mich गयर निःनमंच के पंदरण बीस के आझा को जाती है उसके अंदर— अ मुझसमों जा जाती है उसके एक अंदर लोग्स शोभया से जो मुझस होते हैं उनको इन्वाइ देते हैं और उसके दर फर्स, second, third, four जो है वो price distribution किया जाते हैं और फिर उसी हवाले से वही चीज अवाम-थ-NAS के लिए display की जाती है ताकि कि एक एक impression जाए, एक image जाए, एक soft image जाए, एक net जो है, वो सिफ इस हवाले से जो है उनकी इस्थेटिक सेंस भी है बलके लाइब में एक्जाइकली कि वो भी है कि हम लोग अब जिसे मैं यहां पर आया हुआ हूँ हम मैं पहले भी आचुका हूँ हमारे और भी आफिसर्स यहां पर आचुके हैं FM 101 में आचुके हैं आप लोग क्लाइबरेशन के साथ स्कूल्स, कॉलेजिस में हम लोग जाते हैं वहां पर जाके लेक्चर्स देते हैं हम अपने बारे में बताते हैं जाहरे हम लोगों को टफ कॉश्चन्स वहां भी सुनने को मिलते हैं हम लोग इसी सुसाइटी का हिस्सा हैं जाहरे यह चीज़े हैं він फूरिंस ऐिका निनामगा अगर रहीन मीचे पार्थांची और सब्सक्राइची नहीं रहे खारे सेत की यहां यह को है मन्हें बिलिवर हैंहे रिकल्वर मी चैयाँ भी ख्लवाई हैं हम लोग मैटर्स जो है all the way तक सुप्रिम कोर्ट तक भी लेकर गए हैं, वहां से भी हम लोगों की केसिस को सुना गया है, और उनके जो मंतकी अंजान तक उनको पहुंचाया गया है. अच्छा, कमरबास एक वक्त बहुत काम है, एक आम दास्र लोगों में होता है, जराव अभर सुरत अलेश यहू खुर्वत यह तर्हाएं कम है, बहान लोगों को पास बहुत सारे होते हैं. तो रिशुप को वह हक समझ के ले लेतें. य तक हमारा हाक है, ठीकह, कई ऐसे ढदार हैं, लेकि यह जहालत है अपने जगहापर. इस concept को खतम करने के लिए हम या आप क्या समझते हैं कि ये जो रिश्वत है या बदनवानी है जो भी कुछ है हम अपने बच्चों को इससे कैसे बचाएं क्यों बच्चे तो इससे बिल्कुल दूर है ना क्या कोई ऐसी planning है मुस्तक्बल में क्योंकि हम तो इस पुराई में ज कोफारिश है आपकी नहीं इसमें बिलकुल आपका बड़ा अच्छा और मतल माकूल इनका सवालाथ है सवाल है आपका नैप जो है अंडर अवेर्नेस इंप्रिवेंशन रिजीम स्कूल्स कॉलेजिज के साथ सी बी एम्स कारेक्टर बिल्डिंग सोसाइटी वो बनी है वहा बने ताके बच्चों को बच्पन से चीजे मिलें और इस मौके से फाइदा उठाते वे मैं यह भी बात जरूर करूंगा के देखें बच्चों को पता नहीं होता बच्चों से रिलेटिड यह नहीं के जो किंडर गार्डन या क्लास प्राइमरी लेवल के लिए इवन अगर आप योनिवस्टी में और आप डेपैंडन अपने माबाब के उपर हरें राडन बेुक्राण को किस्टों को पता होता है कि उनकी इनकी भी निचे डेकर रहे होते हैं कि अńगर मुझे जा जा रहा है आया वह जुझे जा रहा है अर प्रें करें सटाट आ,स्टील को ऑँज आप लोग खुद देखें ये नैप तो दुनियावी सजा आपको दिला सकती है ना लेकिन ये के आपका इमान इस इसलाम पर चलते हुए ये तो आखरत आपकी अपनी बननी है ये बिगड़नी है अगर आप लोगों ने इस जहर के साथ आगर आप लोग अपने आपको ढ़ा आप लोग खुद इससे बड़ी पांच वक्की अजाने हमें मिलती हैं कितने लोग मजजदों में जाते हैं नमास पढ़ रहे होते हैं ये तो सेल्फ अवेरनेस आपने खुद करनी है अपने अंदर नैप जो है आप इस वक चौदा साल की सजा करते हैं आप पचास साल की है बच्चों को कोई चीज़ दी जा रही है हराम की तो उसकी ये सजा है आप लोग उस हवाले से हमें वापस उस चीज़ पर वापस आना पड़ेगा जो के हमें अपने दीन को अब मजभ को जो है वो मिला कर भी रखती है और हमें दुनिया और आखरत का खौफ भी देती है आपके कहने का मकसद बिलकुल वाजी तोर पे ये भी है कि इसमें हर तपके को अपनी इन्वाल्मेंट डिजाहिर करने चाहिए जिसमें उलमा का भी एक बहुत है उलमा असाथ इजा वालग है सब करना पड़ेगा आप लोग जो है वो खाना खाने जाते हैं हम लोग सब जा वहां से वाक करके गुजर रहा होता है कितना कच्रा है देखो तो यार केमसी कामी नहीं करती केडिये कामी नहीं करती फ़ला महाकमा कामी नहीं करता कितना कच्रा हो गया कितनी कच्रा कुंडिया हो गई है हम लोग खुद इस चीज के जो हैं जिमेदार हैं हम लोग कितनी द शहर है मेरी अपनी गली है ये बैतर होगी तो आगे मेरे आने वाले बचे भी नहीं सड़कों से गुजर रहे होंगे उनके लिए को बैतरी होगी बिल्कुल दुरूस बहुत अच्छी बात कमरबास अबासी नहीं कही और इसी के जिमन में एक बात याद आ रही है कि एक गलत हम अपने मुबाइल को अनलॉक नहीं कर सकते तो गलत तर्जे अमल से कैसे अमीद रखें कि जन्नत की वईद तो है मिलेगी कैसे बहराल जनाब ऐसा लगा या आदा गंटा जिसे पर लगाके उड़ गया और कमरबास अबासी से हो सकता है आएंदा भी पर मुलाकात हो तो फ बहुत शक्रिया है अलाहाफिस